हेलो दोस्तों, मैं Dilshad ahmad आपके लिए लेकर के आया हूँ एक और नई वीडियो। तो आज हम बात करने वाले हैं how to make SEO friendly URL in WordPress. इसमें हम जानने वाले हैं कि किस तरीके से अगर हमारे पास कोई वेबसाइट है जिसके अंदर बहुत सारे हमने पोस्ट क्रिएट कर रखे हैं, बहुत सारे हमारे पेजेस हैं, या कुछ ऐसे URLs हैं जिसके जो URL है काफ़ी बड़े हैं, तो उसको हम एक SEO friendly URL किस तरीके से बना सकते हैं। तो उसको जानने के लिए सबसे पहले हमें चलना होगा अपनी WordPress की वेबसाइट के ऊपर और हमें ऐसे ब्लॉग सर्च करने होंगे जिसकी वेबसाइट के या जिसके पेजेस के जो URL है वो काफ़ी बड़े हैं या काफ़ी छोटे हैं। तो उसको देखने के लिए हमें सबसे पहले हमारी WordPress की वेबसाइट या आप अपनी खुद की पर्सनल वेबसाइट पे भी जाकर के चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले चलते हैं हम अपनी WordPress की वेबसाइट पे और देखते हैं ऐसे कौन से URL हैं जिनको हमें चेंजेस करने हैं, जिनके हमें URL SEO friendly बनाने हैं। हम आ चुके हैं अपनी WordPress की वेबसाइट के ऊपर और WordPress की वेबसाइट के ऊपर आने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे कई सारे अलग अलग टूल्स आ रहे हैं, यहाँ पे पोस्ट आ रहे हैं और पेजेस आ रहे हैं। तो पोस्ट के अंदर जितने भी हमारे जो अदर पेजेस हैं वो है, और जो मेन पेजेस आते हैं वो यहाँ पेजेस में अंदर आते हैं। तो हम चलते हैं पेजेस के अंदर। पेजेस के अंदर आने के बाद आप यहाँ देख सकते हैं काफी सारे अलग अलग पेजेस हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे ऊपर तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइटल, ऑथर, यहाँ पे इसका SEO score, यहाँ पे मोबाइल फ्रेंडलीनेस की रीडेबिलिटी क्या है, और यहाँ पे टाइटल, मेटा डिस्क्रिप्शन, की फ्रेसेस और यहाँ पे इंटरनल लिंक और एक्सटर्नल लिंक के बारे में बता रखा है। अगर आपने हमारे SEO friendly किस तरीके से हम वेब पेज बना सकते हैं, पेजेस को हम किस तरीके से SEO friendly बना करके उसको क्रॉल कर सकते हैं, तो उसके लिए आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के उसको चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम चलते हैं कि कौन सा ऐसा URL है जिसको जो URL है काफी बड़ा है और काफी छोटा है। तो हम ऐसे URLs को फाइंड आउट करेंगे जिसमें हमारे जो URL है काफी बड़े हैं। तो मेरे पहले से ऐसे कोई दो URLs आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका टाइटल बड़ा है, तो टाइटल बड़ा है तो मतलब इसका URL भी काफी बड़ा होगा। साथ के साथ हम नीचे आते हैं तो यहाँ पे भी देख सकते हैं इसका जो टाइटल है कुछ अजीब सा है। तो ये इसका जो अगर मान लीजिए अगर इसका URL ठीक भी हुआ तो लेकिन इसका जो टाइटल अलग है तो इसका URL भी कुछ अजीब सा ही होगा। तो हमें कुछ ऐसे URLs find out कर रहे हैं जो आपके अलग अलग तरीके से हों। तो चलिए हमने दो ऐसे URL ले लिए हैं जिसमें हमें आपको ये चेंज कर रहे हैं। अगर हम यहाँ पे सबसे पहले ये देख सकते हैं यहाँ पे URL title यहाँ पे इतना बड़ा दे रखा है, इसमें भी आपका टाइटल इतना बड़ा दे रखा है। तो सबसे पहले हाँ ये URL हमारी वेबसाइट के लिए ठीक है या नहीं है उसको चेक करने के लिए आप यहाँ नीचे आएंगे SEO analysis के अंदर। SEO analysis में यहाँ पे आप देख सकते हैं SEO title with आपकी काफी बड़ी है, ठीक है। और आपके अगर यहाँ पे देख सकते हैं इंटरनल लिंक नहीं है, की फ्रेसेस जो लेंथ है वो नहीं है, मेटा डिस्क्रिप्शन नहीं है, ठीक है। यहाँ पे साथ के साथ हम यहाँ आके देखें तो यहाँ पे भी ऐसा ही कुछ दिखा होगा, अलग अलग चीजें देख सकते हैं। इसमें भी काफी सारी अलग अलग चीजें हैं जिससे हम इसको ऐसे फ्रेंडली बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं कि किस तरीके से आपका जो URL को हम बना सकते हैं। सबसे पहले हम इसका टाइटल चेक करेंगे। टाइटल में देख सकते हैं हम remove dirt out of your old carpet with These extra carpet clean tips, ठीक है। तो ये काफी बड़ा है, अगर हम इसका टाइटल भी करेंगे तो टाइटल हम छोटा कर सकते हैं ताकि वो इजी से क्रॉल और इंडेक्स दोनों हो सके। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम जो मेन टाइटल है यानी remove dirt out of your old carpet, ये तो सही है, विद these हटा करके एक्स्ट्रा केयरिंग कारपेट टिप्स ये रख देंगे हम आपको, ठीक है। यहाँ पे आप ऐसा लगा सकते हैं। तो ये आपका टाइटल हो गया। टाइटल के साथ साथ आप यहाँ पे आके देखेंगे तो यहाँ पे ये देख सकते हैं, यहाँ पे अब ये क्या है, टाइटल का जो है टाइटल आपका काफी बड़ा है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको मेन बना सकते हैं, इसका अब जो टाइटल है वो टाइटल आपका ग्रीन हो चुका है। साथ के साथ आपको यहाँ पे देखिए कुछ मेटा डिस्क्रिप्शन डालने होंगे। मेटा डिस्क्रिप्शन के लिए आपको देख सकते हैं जो हमारा जो पहले सबसे पहले फोकस कीवर्ड रखना होगा। इसमें जो फोकस कीवर्ड है हम यूज कर सकते हैं रिमूव डर्ट। रिमूव डर्ट को हम इसको कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहाँ पे आपके फोकस कीवर्ड में डालेंगे। फोकस कीवर्ड डालने के बाद यहाँ देख सकते हैं ये ऑरेंज हो चुका है रेड से, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि और आपके क्या क्या प्रॉब्लम है कि कोई भी फर्स्ट पैराग्राफ में नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सबसे फर्स्ट जो पैराग्राफ है उसमें आपको ये रिमूव डर्ट ऐड करना था, तो यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं the floor remove dirt covering must be utilized for quite while in the evening of the year. And यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे भी आप यहाँ पे डर्ट लिखा है तो यहाँ पे H2 as a use कर सकते हैं। Extra remove dirt from the carpet, okay, how to remove. तो यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग चीजें, how to stain, agent और भी बहुत सारी चीजें। तो यहाँ पे अगर हम नीचे आते हैं तो यहाँ देख सकते हैं अब क्या है, यहाँ इमेज फ्रेसेस है। इमेज फ्रेसेस पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे एल टैग लगा देंगे इसको और यहाँ पे ये हो गया। अब अगर आप देखेंगे तो जो URL है, URL आपका बिल्कुल ठीक है यहाँ पे, ठीक है। इसमें अगर आप कुछ चेंज करना चाहें तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने क्या करा, एक्स्ट्रा यहाँ पे एकदम रिमूव डर्ट और आउट कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट के बाद विद हटा के दिया, विद के बाद these extra caring tips इतना लगा दिया, ये इतना हो गया ये। इससे क्या हमारा जो URL का साइज है वो आपका ठीक हो गया है, ठीक है। हम इसको इस तरीके से यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ आपकी जो आपका देख सकते हैं कंटेंट में आपके कुछ चेंजेस हैं, वो चेंजेस आप ग्रामरली की मदद से कर सकते हैं इजी तरीके से, ताकि आपका ग्रामरली इसको इजी तरीके से आप आपकी वेबसाइट पे जो भी कंटेंट है, जो भी आपका ग्रामरली मिस्टेक होगा वो उसको वो ग्रामरली ठीक कर देगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको ठीक कर सकते हैं। ठीक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे SEO जो आपका क्या हो रहा है, ये ऑरेंज हो गया, रीडेबिलिटी आपकी ठीक हो गई है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको मेटा डिस्क्रिप्शन डालना है, तो हम साथ के साथ इस पेज का SEO भी कर देते हैं। हम अगर फाइंड आउट करें तो यहाँ पे 7 जगह आपको मिल रहा है रिमूव डर्ट, ठीक है। कंटेंट के अंदर कहीं भी नहीं है, तो कंटेंट के अंदर हमें कम से कम 3 से 5 जगह डालना होगा। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसी जो फर्स्ट लाइन है इसी लाइन को हम इसको मेटा डिस्क्रिप्शन बना लेंगे। मेटा डिस्क्रिप्शन जो है आपको अपनी तरफ से लिखना होगा हर पेज के लिए, ऐसा किसी भी लाइन को आप उठाकर नहीं कर सकते। देख सकते हैं आप ये आपके ग्रीन हो चुका है। ग्रीन होने के बाद इमेज की फ्रेशेस अभी तक इसको सिलेक्ट नहीं हुआ है, हम इसको दोबारा से कर देते हैं। ठीक है, देख सकते हैं सिलेक्ट हो चुका है इमेज की फ्रेशेस। अब इंटरनल लिंकिंग रह गई है, तो कोई सा भी एक URL है जो हमारी वेबसाइट का, आप उसको क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए ये URL है तो हम इस URL को कॉपी कर लेंगे एप्पल वाले को, और यहाँ पे इसको ला के किसी भी ऐसे कोई अच्छा जो कीवर्ड होगा उस कीवर्ड पे आप इसको ऐड कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एडिशनल कंसिडरेशन पे हम यहाँ से इस URL को ऐड कर देते हैं और ये ऐड होकर के इसको कर देते हैं अपडेट। अपडेट होने के बाद ये हो जाएगा। अब जाते हैं सेकंड जो पेज है, सेकंड पेज में अगर हम देखें तो ये अलग तरीके से टाइटल है, टाइटल अलग है तो इसका जो URL है वो भी काफी अजीब तरीके का सा, विद the 64 CGP ऐसे ऐसे, तो ये काफी अलग तरीके से। अब इसको हम क्या करेंगे, इसका सबसे पहले हम URL करेंगे। URL बनाने के लिए इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें अपना कंटेंट रीड करना होगा कि हमने जो कंटेंट लिया है वो किस बेस पे लिया है। इस कंटेंट में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लिखा है ग्लोबल एंजाइम मार्केट, और आप हर जगह जगह जाएंगे तो यहाँ पे हर जगह आपको ग्लोबल एंजाइम मार्केट ही नजर आएगा। तो आप क्या करेंगे, ये जो आपका URL है आप इसको चेंज कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हैं ग्लोबल एंजाइम मार्केट साइज आ रहा है, ये लिख देंगे विद, ये हटा देंगे यहाँ पे। ठीक है, इसको आप हटाना चाहें तो हटा सकते हैं। आपका टाइटल यही रहने दीजिए। टाइटल के साथ साथ आप URL जो बनाएंगे URL आप चेंज कर सकते हैं ताकि कोई भी इजी तरीके से उसको फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पे स्लग्स का ऑप्शन आ रहा है, स्लग्स में यहाँ पे हम हटा देंगे इसको। यहाँ देख सकते हैं ग्लोबल एंजाइम मार्केट साइज। ठीक है, अब यहाँ पे ये याद रखिएगा कि यहाँ पे कभी भी आप जो है ना कैपिटल वर्ड इसका यूज नहीं कीजिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे हम ये आ गए, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो URL है वो चेंज हो चुका है। ये देख सकते हैं ग्लोबल एंजाइम मार्केट साइज आ चुका है। अब ये URL आपका SEO friendly URL हो चुका है। अब यहाँ पे क्या करेंगे आप इसको, सबसे पहले जो ये दो कीवर्ड है इन कीवर्ड को आप इसको कॉपी करके यहाँ डाल सकते हैं। ठीक है, या यहाँ पे आप इसको एंजाइम मार्केट लेकर के डाल सकते हैं ताकि आपके जो कीवर्ड है वो आपको इसको उसी कीवर्ड पे रैंक होने लगता है। ठीक है, आप क्या करेंगे, आप इसमें जो ये URL है इस URL के लिए मेटा डिस्क्रिप्शन चाहिए होगा, तो आपको इसे भी एक लाइन उठा करके मेटा डिस्क्रिप्शन इसका बना सकते हैं। अगर आप खुद ही अपना एक मेटा डिस्क्रिप्शन बना ले तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। यहाँ पे आप इसी तरीके से इसको चेंज कर सकते हैं, आपको इसको SEO friendly बना सकते हैं इजी तरीके से, विदाउट एनी टेक्नोलॉजी और विदाउट एनी प्रॉब्लम। ठीक है, ये देख सकते हैं ग्रीन हो गया। टाइटल चेंज करने के लिए टाइटल में आप, मैं इसको सिर्फ टाइटल टाइटल कर देता हूँ। टाइटल आपका काफ़ी बड़ा है तो टाइटल को बड़ा करने के लिए मैं इसका जो टाइटल है वो आपको शॉर्ट कर दूंगा। यहाँ पे मैं इसका टाइटल ही आपका जो वेबसाइट का टाइटल है उसको मैं चेंज कर दूंगा। ये देख सकते हैं अब टाइटल बिल्कुल ठीक है। Global enzyme market size worth USD इतने मिलियन बाई 2027। तो आप देख सकते हैं सब कुछ ठीक ठाक है यहाँ पर आप। ओके, अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, यहाँ पे ग्रीन हो चुका है लेकिन रीडेबिलिटी है। अब इसको कुछ चेंजेस कर देते हैं। जैसे इसमें वापस से पेजेस के अंदर जो फोटो है, फोटो के अंदर आपका इसका कीवर्ड लगा देंगे, कीवर्ड नेम और टैग लगा दिया। SEO title जो है उसका जो फोकस कर रहा है वो पहले नहीं है, ये चीज तो हम नहीं कर सकते। साथ के साथ ये देख सकते हैं you are linking to another page with the word you want to rank for. यहाँ पे एक ऐसा लिंक लगा रखा है जिसपे हम रैंक करना चाहते हैं, तो ये देख सकते हैं जिसपे हमें रैंक करना है, ये देख सकते हैं ये लिखा है आपका, उस पे आपका लिंक लगा रखा है कि इसी पे आपको रैंक करना है। तो आप इस URL को हटा दीजिएगा। ये हो चुका है आपका यहाँ पे कंप्लीट, और इसको कर देंगे आप इसको अपडेट। अपडेट करने के बाद ये आपका देख सकते हैं इसका URL काफी अच्छा हो चुका है। देख सकते हैं URL सिर्फ छोटा सा आपका URL है, आपका इजी SEO friendly URL बन चुका है। आप इसको अगर ओपन करेंगे तो ये आपका ओपन भी हो जाएगा। ये देख सकते हैं आप, ये ओपन हो गया है ये URL और आपको इजी तरीके से बढ़िया शो कर रहा है। ठीक है, अब क्या करेंगे, इसको आपको अगर ऐड करना है तो आप इसको Google Search Console में ऐड कर सकते हैं, जो URL आपने इसको चेंज किया है। अगर आपने Google Search Console में URL किस तरीके से ऐड करना चाहते हैं या करते हैं उसको सीखना चाहते हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर के उसको भी सीख सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको सेव कर सकते हैं। सेव करने के बाद अपडेट कर सकते हैं दोनों ही URL। जैसे यहाँ पे हमने इसको ऐड किया था, देख सकते हैं कहाँ गया, यहाँ पे आपको देख सकते हैं किसी दूसरी वेबसाइट का URL है। यहाँ पे आपका देख सकते हैं आप कुछ URL जैसे कि देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने URLs को, आप अपनी वेबसाइट के जितने भी URL हैं उसको SEO friendly बना सकते हैं विदाउट एनी चेंजेस। लेकिन एक बात याद रखना, अगर आप URL में चेंजेस कर रहे हैं तो उसका साइट मैप अपने Google Search Console में जरूर ऐड कीजिएगा, या फिर आप उसको इंस्पेक्ट करा करके वहां पे इंडेक्सिंग के लिए URL को जरूर डालिएगा। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको आने वाली जितनी भी वीडियो हैं सभी की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you.